Welcome friends, स्वागत है आपका MMU team की एक और वीडियो में। आज हम देखेंगे सैमसंग का A03s का hardreset कैसे किया जाता है, फॉर्मेट कैसे करेंगे, सॉफ्टवेयर आपका लॉक कैसे खोलेंगे हम, ये हम आप देखेंगे। आजकल ये जो आपको नए अपडेट में आपको ये लिखा हुआ आ रहा है कि बहुत बार आपने पैटर्न लगा लिया है और ये अब फॉर्मेट करना पड़ेगा, लॉक खुलवाना पड़ेगा और ये बोल रहे हैं सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। लेकिन हम सर्विस सेंटर ना जाते हुए हम आपको इस वीडियो में फॉर्मेट करके कैसे किया जाता है उसे हम बताएंगे। आप अभी आपको क्या लगाना है, पहले इसमें USB cable आपको इंसर्ट करना है। आप USB cable लगाएंगे, उसको कंप्यूटर से कनेक्ट करना है या फिर आप चार्जिंग पे भी कर सकते हैं। चार्ज पे लगाइए और फिर इसका आपको हमें रीस्टार्ट करना है पहले एक बार, और फिर वॉल्यूम प्लस को दबा के रखना है। तो हम आपको ये प्रोसेस बताएंगे। देखिए, पहले हम इसे रीस्टार्ट कर लेते हैं, फिर हम इसे hardreset करेंगे। पहले हम इसका एक बार वॉल्यूम माइनस और पावर से हम फोर्स रीस्टार्ट करेंगे। ये स्विच ऑफ हो गया है। अब यहाँ पे चार्जिंग मोनो आना चाहिए, लेकिन यहाँ चार्जिंग मोनो नहीं आ रहा है, लेकिन ये फिर ऑन हो चुका है। अब हम इसमें दूसरी ट्रिक का यूज़ करेंगे जिसमें हम डायरेक्ट इसको रिकवरी में डालेंगे विदाउट रिस्टार्ट करे हुए। रिस्टार्ट नहीं करना है हमको और इसको डायरेक्ट रिकवरी में डालना है। ठीक है, अब इसमें हम फिर से USB cable लगा देंगे। इस बार हम USB cable लगाएंगे क्योंकि पावर केबल से काम नहीं कर रहा है। अब हम USB cable इसमें अटैच करेंगे, इसको कंप्यूटर से कनेक्ट करेंगे और फिर रीस्टार्ट करके वॉल्यूम माइनस और पावर से फिर इसको रिकवरी में डालेंगे। अब रिकवरी में डालने के लिए आपको देखते रहिए वीडियो को। इसमें हम इसको रिकवरी में कैसे डालेंगे और देखिए वापस हम पहले रीस्टार्ट कर लेते हैं। रीस्टार्ट करने के जस्ट बाद जैसे ये ऑफ होता है उसके बाद आपको इसमें देखिए जैसे ये रिस्टार्ट हुआ, अब उसको हमें वॉल्यूम प्लस दबाना है। ठीक,